और आप खबर लखनव से शिक्षक अभ्यरतियों का चौथे दिन भी प्रदर्शन जारी है ओपी राजबर योगी सरकार में कैबिनेट मंत्री ओपी राजबर के घर के बाहर इस वक्षक अभ्यरति जुटे हुए हैं और प्रदर्शन कर रहे हैं तस्वीरें आप देखिए ओपी राजबर के घर के बाहर ये प्रदर्शन हो रहा है 69,000 पदों का ये पूरा का पूरा मामला और आरक्षन में घोटाला किया गया है ये आरोप लगाया जा रहा है शिक्षक अभ्यरतियों की तरफ से इससे पहले हमने देखा था किस तरह से यूपी के जो डेपुटी सीम है केशव परसाद मौर्या उनके घर के बाहर जो अभ्यरति हैं वो जमाऊवे थे जोरदार प्रदर्शन किया गया था इसके बाद आशिश पटेल जो की मंत्री हैं उनके घर के बाहर तमाम अभ्यरति जुटे और अब ओपी राजभर के घर के बाहर प्रदर्शन जारी है चौते दिन भी ये प्रदर्शन लगातार चल रहा है न्युक्ती की बांग को लेकर शिक्षक अभ्यरति धरने पर यहां पर बैठे हुए हैं पंकज यह पूरा मामला लगातार तूल पकड़ता हुआ नजर आ रहा है क्या कहना है अभ्यरतियों का और कोई सुन्वाई हो भी रही है इनकी या नहीं समय देखे क्या संयोग है कि आज 5 सितंबर शिश्षक दिवस है और जो अभ्यरतियां धरना पर रसन कर रहे हैं ओंपिटनास राजबर की धर की सामने में वो सब टीचर वनना चाह रहे थे और उसी की लड़ाई है हाइपोर्ट के डवल बैंच ने यह फैसला सुना दिया है सिरहालात में इनका मामला लंबा खित रहता है इसलिए लगातार आपने देखा होगा कि पहले के शपरसाद मौन, फिर आसीज पटेल, फिर भूपेंच ओधरी बीजिपी के प्रदेश सज्डेक्शाज ओंप्रकास राजबर और यह संजूग देखे कि सभी पिछ्री विरा इन चार मांगों को लेकर यह लगातार भरना प्रदस्न कर रहे हैं सरकार का पक्स क्या है? सरकार की तरफ से इन अभ्यरतियों को कुछ नहीं बताया गया है और यही वज़य है शिक्षक अभ्यरतियों की नाराजगी की कोई आश्वासन, कोई भरोसा नहीं दिया गया है मेरिट लिस्ट बननी शुरू भी हो गई है या नहीं अलाबाद हाई कोट के आदेश के बाद ये भी जानकारी नहीं दी जा रही है और जनरल कैटेगरी के कुछ चात्र चले गए है सुप्रीम कोट ऐसे में ये मामला लटक ना जाए ये जो डर है वो शिक्षक अभ्यरतियों में साफतोर पर नजर आ रहा है और इसलिए अलग-अलग मंत्रियों के आवास के बाहर जाकर धरना प्रदर्शन इस तरह के हो रहे है